आपका स्वागत है आज हम उन लोगों के बारे में जानकारी देंगे जिनके हाथ पेरों में हमेशा एठन की सिकायत रहती है और यह है विटामिन बीव की कमी से होता है तो आज हम आपको कुछ घरेलू उपाय बताएंगे और आपको बताएंगे कि घरेलू उपाय से आप अपने हाथ पेरों को किस तरह से ठीक कर सकते हैं दोस्तों पहला उपाय है जिनके हाथ पेरों में एठन बनी रहती है वे अखरोट का तेल ले लिजी अकरोट के तेल से दिन में कम से कम दो बार आप मालिस करते हैं तो आपके हाथ पेर में जो एठन की समस्या बनी रहती है ये जल्दी ही ठीक हो जाएगी जिनके हाथ पेरों में एठन रहती है आप इसमें एक काम और कर सकते हैं नारंगी के फल ले लीजिए, ताजी फल होने चाहिए, पचास गिराम की मात्रा में, आप इसका रोज सुवे को सेवन करते हैं, तो आपके हाथ पेरों की एठन जो में सब बनी रहती है, उसमें आपको बहुत ही फायदा होगा, हाथ पेरों की एठन के लिए आप एक और उपाय कर सकते हैं, तगर होती है, तगर की लकडी, आप उसका चूरन ले लीजी, और उस चूरन को कम से कम एक ग्राम से चौथाई भाग में, आपको रोज सुवे को लेना है, या पानी से लेना है, अगर आप इसको रोज लेते हैं, तो आपके हाथ-पेरों की एठन हैं, वेप पूरी तरह से ठीक हो जाएगा, खात पेरों की एठन के लिए आप एक और उपाय कर सकते हैं, तारपीन का तेल आसानी से बजार में हर जगा मिल जाता है, रोज दिन में कम से कम दो वार आप इसकी मालिस करते हैं, तो आपके हाथ पेरों के आपकी मसल्स भी ठीक होंगी और आपके हाथ पेरों के लिए आप एक और उपाय कर सकते हैं आप काली मिर्च का तेल ले लिजिए काली मिर्च के तेल से आप दिन में दो बार मालिस करिए यह असानी से आपको बजार में उपलवद हो जाएगा इसे आप दिन मे दोस्तों आज हमने आपको हाथ पैरो की एक घर की आप इससे अगर सकते हैं यज़र जरूर कीजिए घर करना के लिए यह वीडियो आईकन का बटन दवाना ना भूले मोस्तों आइरवेड को हम हर घर में पोचारा बहुती है और प्रगर से रोग को दूर करना चाहते हैं आप हमसे जुड़ने के लिए हमारे चैनल आर्वित साला को सब्सक्राइब करें क्योंकि आर्वित साला है आर्वित की पाट साला नमस्कार